चलो दोस्तों, शुरू करते हैं मनोचीतर कथा की तकदीर का खेल। अच्छी कानी है दोस्तों, ध्यान से सुनना। कंचन परदेश के राजा कंचन देव ने अपने पुतर के नाम कर सिंसकार के उपलक्स में एक बवयाजन किया, जिसमें आसपास के सभी राजा सम्मिलित हुए, इस समारों में यूराज का नाम सुन्दर देव रखा गया। क्याकर उन्हों ने उसके गाल पर प्यार बराएक चुमन नंकित कर दिया। ओ ये लोग तो मुझे भूती उपेशित नजरों से देख रहे हैं, क्या नी संतान होना सच्मूस इतना बड़ा अपराद है, मुझे यहां से तुरंट चले जाना चाहिए, यहां मेरा भूत अपमान हो चुका है। राजा कंचंदेव हमें पता नहीं था, कि आपके यहां कर हमें इतना अपमानित होना पड़ेगा। यदि मैं इतना ही अमंगल कारी था, तो मुझे निमंतर नहीं क्यों दिया गया। राजन मुझे दुख है, कि यहां पस्तित राजाओं ने आपके बारे में उल्टी सीधी बाते की हैं, मैं इन सब की और से आप से समा मांगता हूँ। राजा कंचंदेव इतने अपमान के बाद अब हमसे यहां एक संड भी नहीं रुका जाएगा। बगवान यूराज सुन्दरदेव को सदा सुखी रखे। इतना कहकर राजा कपील वर्मन वहां से तेजी से बाहर निकल गए। राजा कपील वर्मन के जाने के पर साथ मां कुछ देर के लिए संनाटा साचा गया फिर। आप सब लोगों को राजा कपील वर्मन का इस तरह अपमान नहीं करना चाहिए था। आप सब की तरह वे भी हमारे थी थी थे। इदर जब राजा कपील वर्मन अपना रच दोड़ाते हुए कपील अगर अपने महल में पूँचे माराज क्या बात है आप कंचन परदेश से इतनी सिगर क्यों लोटाए माराणी इस समय हम परेशान है करपा करके हमें केला छोड़ दो हम कुछ देर आराम करना चाहते हैं माराणी ने राजा कपील वर्मन से कुछ नहीं कर और चुपचापक से बाहर चली गई माराणी के जाने के बाद आज राजा कंचन देव के यहां पस्तित राजाओं ने हमें यह एह एहसास करा दिया है कि हम नीज संतान होने के कान कितने हैसूब है सब कुछ होते वे भी हमारे पास कुछ नहीं है अब तो लोगों के सामने हम तभी नजर उठा सकेंगे जब हमारे यहां संतान उत्पन हो लेकिन क्या यह संबो हो सकता है मुझे सिगरी राज जोची को बला कर इस बारे में सला करनी चाहिए और राजा कपिल वर्मन ने तुरूंती राज जोची बहरानन को बलवा बेजा राज जोची बहरानन जी आप अपनी जोची विदा दवारा ग्यात करके बताएए कि अमारे भागे में संतान का सुख है या नहीं जो आग्या महाराज अपनी तरिका में राजा कपील वर्मन की संतान रेखा देखने के बाद महाराज समा करे आपके भागे में संतान का सुख नहीं है ओ, राज जोसी की बहिश्यवानी सुनकर राजा कपील वर्मन सिंता में डूब गए यह अपार सुख वैसुरे मेरे किस काम का, मेरे बाद इस राजे का कौन उत्रा दिखारी होगा मेरे बाद तो मेरे वन्स का पुर्णेता ना सो जाएगा और इस तरह राजा कपील वर्मन अपने नी संतान होने के दुख में डूबे रहने लगे राज कारिये देखने में भी उनकी रूची कम हो गई मारानी लखनावली उनकी यहालत देखकर अतन दुखी थी माराज आज कल आपको यह क्या हो गया है आपको जो भी दुख है मुझे बताईए मैं आपकी इर्दांगनी हूँ आप अपना दुख मुझे नहीं बताएंगे तो किसे बताएंगे मारानी तुम्हें वेर्थ ही संक्या हो रही है हमें कोई दुख नहीं है हमें कुछ नहीं हुआ है हम पूर्णिता सवस्थ है तभी महराज की जय हो महामंत्री जी आपसे मिलना चाहते है ठीक अउने अंदर बेज दो कुछी संबाद महामंत्री विजा देव उनके समक्स पस्तित थे महाराज आपको राजदर्बार में आई हुए आज पांस दिन हो गए है आपके बिना राजदर्बार सुना सुना सा लगता है समस्थ दर्बारियों ने अनुरोध किया है कि आज आप दर्बार में अवस्थ पदारे महामंत्री जी आज हमारी तबियत कुछ ठीक नहीं है इसलिए हम आज भी राजदर्बार में उपस्थ इतना हो सकेंगे हमारी ओर से आज आज आप समस्थ दर्बारियों से समा मांग ले जैसी आप किया गया महाराज कहकर महामंत्री विजदे वहां से चले गए उनके जाने के बाद यह क्या महाराज आपने अभी अभी तो मुझसे कहा था कि आप पूर्णता सवस्थ हैं फिर आपने महामंत्री से जूट क्यों बोला महाराज तुम हमारी वैथा नहीं जान सकती और हम तुमें समझा भी नहीं सकते कहकर कपील वर्मन वैगरता से उटकर कक्स में टैलने लगे कपील वर्मन की यह आलत एक महारानी रतनावली से रहाना गया महाराज आपने आज तक मुझसे कोई भी बात नहीं चिपाई है कि राज यह परदा क्यों आपको मारी कसम महाराज आपको जो भी दुख हमें बताई है और अतनावली तुमने हमें अपनी कसम देकर ठीक नहीं किया राज जोसी बहरवानन ने बविश्यवानी किये कि हमारे यहां कभी संतान उत्पन नहीं होगी जिसका मतलब है कि हमारे बाद हमारा कोई नाम लेवा वे वन्स को चलाने वाला नहीं रहेगा बस यहीं चिंता हमें खाय जा रही है नी संतान होने की वज़े से ही हमें राजा कंचन देव के यहां भी अपमान सहना पड़ा मारानी संतान ने होने के कान सबी हमें यह दस्टी से देखते हैं वो तो माराज के दुखी होने का कान यह है फिर मारानी रतनावली कपील वर्मन को सांतवना देती हुई बोली आप इतने निरास क्यों होते है माराज इस वर हमारी जरूर सुनेगा वैं हमें अवस्षा ही संतान देगा मारानी तुम हमें तब ते रेगिस्तान में पानी दिखा रही हो जूटी तसली देकर हमें बदलना वेर्थ है हम जानते हैं कि अब हमारे यहां कभी संतान नहीं होगी तब कपील वर्मन उदास से सया पर लेट गए और असमंदस में गिरी रतनावली अपने कक्स में लोट गई मुझे इसमंद में दरम गुरु गोपालाचारिये से विचार विमर्ष करना चाहिए वैं मुझे जरूर कोई रा बताएंगे यह निर्णले महारानी गोपालाचारिये के पास जा पहुँची आओ महारानी आओ आज आपने कैसे कस्ट किया गुरु जी मैं बड़े दरम संकट में हूँ संतान ने ओने के कान महाराज निरास हो गए है और जीवन का मुँ छोड़ बैठे है आप ही बताएं ऐसी अवस्था में मुझे क्या करना चाहिए महारानी की बास सुनकर दरम गुरु सोच में डूब गए लेकिन कुछ तेरे बाद महारानी संतान होना या ने होना इस्पर पर निर्बर है फिर भी महाराज की अवस्था को देखते हुए मैं आपको एक सला देता हूँ बताएं गुरु जल्दी बताईए तब दरम गुरु गुपाला चारिये ने महारानी जतनावली को एक योजना बताई ठीक है गुरु जी मैं ऐसा ही करूँगी तो जाओ और कुछ दिन बाद महाराज को यह सुप सुचना दो दरम गुरु को प्रणाम करके महारानी वहां से चली आई और कुछ दिन बाद महाराज उटिये यह समय इस तरह गुमसुम पड़े रहने का नई है उटिये और खुशिया मनाईए क्या कह रही हो महारानी किस बात की खुशिया मनाए हमी महाराज बात ही ऐसी है आप सुनेंगे तो खुशि से जुम उठेंगे महारानी क्यों पहली आप उजा रहे हो जो कुछ कहना है साप साप को महाराज बात यह है कि आप सिगरी पिता बनने वाले हैं क्या सच वो महारानी तुमने तो हमें सारी दुनिया की खुशिया एका एक ही दे डाली जिस चीज के लिए हम अब तक तरस रहे थे वही चीज अब हमें मिलने वाली है महाराणी यह समाचार सुनकर मतंद परसन है आज तुम हमसे जो भी मांगोगी हम सहर सी तुम्हें देंगे एक बार फिर सोच लिजे महाराज मैं आपसे जो भी मांगोगी आपको मेरी वहमान पूरी करनी पड़ेगी तुमें जो मांगना है महाराणी निश संकोच मांगो हम तुमारी इच्छा हो से पूरी करेंगे तो सुनिये महाराज जब तक मेरे संतान उत्पनो तब तक मैं एकांत वास में रहना चाहती हूँ तुमारी यह कैसी विचित तर इच्छा है महाराणी यह मैं आपको नहीं बता शकूंगे महराज मैंने आपको अपनी इच्चा बता दिये अब यह आपके आध मे है कि आप मेरी इच्चा पूरी करते हैं या नहीं ऐसी बात नहीं महराणी तुमने हैं अमें जो खबर सुनाई है उसके लिए हम कुछ भी कर सकते हैं हम तुम्हारी यह इच्छा उसे ही पूरी करेंगे तुम नो मा के लिए गुंजन परवत पर बने गुंजन महल में रहने जा सकती हो ओ महराज़ आप कितने अच्छे हैं आपने मेरी यह इच्छा पूरी करके मुझे सब कुस्ते दिया है मैं आपकी आबारी हूँ महराणी तुम्हारी यह इच्छा हम अपने दिल पर पत्थर रखकर पूरी कर रहे हैं हम ही जानते हैं यह विच्छो हम किस परकार सेहन करेंगे महराणी राजा कपी लिवर्मन के दिल की दसा को बली बाती समझ रही थी हता दिल कड़ा करके बोली महराणी मैं कली अपनी दासी सुरंगमा को साथ लेकर गुझन महल में रहने के लिए चली जाओंगी ठीक हम तुम्हें गुझन महल पूचाने का प्रबंद करवा देंगे उसी साम को सारे कपी लगर में महराणी के गरवती होने का समाचार विदूत वेक से फैल गया बगवान तु बड़ा दयाल हुए तुने हमारे महराज की पुकार सुन ली लेकिन एक बात समझ में नहीं आई कि महराणी राजा महराणी सारा प्रशुकार गुंजन महल के एकांत में क्यों गुजारना चाहती है यह बात तो मुझे भी विचित तरसी लगती है दूसरे दिन प्राते ही महराणी रतनावली अपनी दासी सुरंगमा के साथ पाड़ी प्रशितत गुंजन महल में चली गए महराणी जी एक पात मेरी समझ में नहीं आई आप गरवती होते ही इस एकांत महल में क्यों चली आई है सुरंगमा ऐसे भागे कहां मेरे कि मेरी कोक से संतान उत्पनो या आप क्या कह रही है महराणी जी सुरंगमा आज मैं तुम्हें एक रहसे की बात बता रही हूँ तुम्हें वादा करना होगा कि उस रहसे को अपने तक ही सिमित रखोगी महराणी जी मैं देवी मा की सपत खाकर खहती हूँ कि आपका रहसे अपने तक ही रखोंगे तो सुनो मैं गरवती नहीं हूँ और मेरे कोई संता नहीं होने वाली है क्या? हाँ सुरंगमा मैंने यह सब नाटक महराज को परसन रखने के लिए किया है महरानी जी जब आप मुझे अपने रहसे में सामिल कर ही रही है तो करपा करके अपनी सारी योजना मुझे सपष्ट रूप से बताए सुरंगमा मैं नो माँ तक इसी महल में रहूंगी उदर कपील नगर के लोग वे महराज यही समझेंगे कि यहां गुंजन महल में दिरे दिरे मेरा गरव विक्षित हो रहा है ठीक नो माँ बाद तुम्हे कपील नगर जाना है और उस समय राज़े में जिस सिस्त्री ने भी संतान को जनम दिया हो उस नवजाज सिसु को हमारे पास लाना है नवजाज सिसु के हमारे पास आते ही हम गोशना कर देंगे कि हम मा बन गई हैं इस प्रकार माराज वे सब लोग यहीं समझेंगे कि संतान हमारी ही हुई है वो मारानी जी ने तो बड़ी ही कतरना के उजना बनाई है मारानी रतनावली और सुरंगमा को गुंजन मैल में रहते दीरे दीरे समय बीटता गया और ठीक नो माँ बाद सुरंगमा अब तुम कपील नगर जाओ और जिस बच्चे ने भी वहाँ आज जनम लिया हो उसे लेकर हमारे पास आओ ध्यान रहे यह बात किसी को पता नहीं चलनी चाहिए जो आग्या मारानी जी मारानी की आग्या पाकर सुरंगमा कपील नगर की और चल दी जिस किसी भी इस्त्री का नवजात शिसू मैं मारानी के लिए लाँगी उसके सथान पर यह बंदरिया का बच्चा रख दूँगी सुरंगमा जैसे ही बंदरिया की और बड़ी खौँ खौँ ओ कहीं है मुझे काटने खाए सुरंगमा ने पास पड़ा वा एक बड़ा सा पत्थर उठाया और बंदरिया की और फैका कियें कियें बंदरिया तडपती हुई बेवस हो गई तब सुरंगमा ने बंदरिया के नवजात शिसू को उठाया और कपील नगर की दाई के पास पहुंची किरिष्णा दाई क्या तुम बता सकती हो कि राज्जा में आज किस इस्त्री को पर्षव होने वाला है हाँ हाँ क्यों नहीं राज जोसी बहरवनन्द की पत्नी कल्यानी को आज पर्षव होने वाला है मैं उसी के यहां जा रही हूँ कृष्णा दाई कल्याणी के जो भी संतान उत्पन होगी वह हर आलत में मुझे चाहिए उसकी संतान के सथान पर तुम्हें यह बंदरिया का बच्चा रख देना मैं तुम्हें इस कारे के लिए मुँ मांगा दंदूंगे ठीक है तुम्हें नुजाची सुमी लेगा परसव के पसाथ जब कल्याणी को होसाएगा तो मैं उससे कह दूंगे कि उसकी कौक से बंदर के बच्चे ने जनम लिया है तब सुरंगमा ने सुर्ण मुद्राव की ठैली किस्ना को दी सुरंगमा को अपने साथ लेकर किस्ना दाई जोच्सी बैवानंद के गर पूंची उस समय कल्याणी सया पर लेटी हुई परसव पीड़ा से करा रही थी कल्याणी बेहन क्या राज जोच्सी गर पर नहीं है वे तो दो दिन से राज़े से बाहर गए हैं तब तो कार्या असानी से पूरा हो जाएगा नियत समय पर कल्याणी ने पुत्र को जर्म दिया किस्ना दाई ने नवज़ाद सिसू के सथान पर बंदर के बच्चे को लिटा दिया और सिसू को लेकर सुरंगमा के पास पहुँची लोज सुरंगमा इसे लेकर यहां से सिगर्टा से चली जाओ कल्यानी को जल्दी ही हो साने वाला है याद रहे किसना दाई यह बात कानो कान किसी को मालूम नहीं हो सुरंगमा ने किसना को सरमदराव की एक और ठैले दी और सिसु को आचल में छिपा कर वहां से चली आई और नवजाद सिसु को लेकर गुंजन महल में महरानी रतनावली के पास पहुची लीजिये महरानी जी मैं नवजाद सिसु को ले आई हूँ सुरंगमा यह तो बताओ कि यह किसका सिसु है इसकी मा कौन है तब सुरंगमा ने महारानी को सारी बात बता दी सुरंगमा तुम सिगरी राज महल में महाराज कपील वर्मन के पास जाओ और उन्हें यह सुचना दो कि महारानी रतनावली एक पुत्र की मा बन गई है जो आग्या महारानी जी सुरंगमा राजा कपील वर्मन के पास जाप पूँचे महराज की जय हो महराणी ने पुतर को जनम दिया है ओ सुरंगमा क्या तुम सच कह रही हो हाँ महराज महराणी ने आपको सिगरी गुंजन महल में बुलाया है हम अभी वहाँ पूँचते हैं फिर कपील वर्मन ने सुरंगमा को उपार सुरूप डेर सारा इनाम दिया फिर कपील वर्मन तुरंत रथ में बैठ कर गुंजन महल में महरानी रतनावली के पास जा पहुंचे महरानी हमारे पुतर को जरा दिखाओ तो सही देखे किस पर गया है अवस्य महराज महरानी रतनावली ने अपने बराबर में लेटे नवजाद सिसु को उठा कर कपील वर्मन की गौद में दे दिया अरे यह तो बिल्कुल हमारे उपर गया है बेटा भी तो आप ही का है उत्तर को पाकर कपील वर्मन बहुत परसंद थे यह बगवान महराज को परसंद देखकर मुझे आज कितनी सांती मिली है यह मैं ही जानती हूँ बस यही पराथना कि महराज सहदव इसी परकार परसंद रहे इधर जब राज जोस्य बहरवानन की पत्नी कल्यानी को हो साय किसना दाई मेरी संतान कहा है और यह बंदर का बच्चा यहां क्यों लेटा हुआ है कल्यानी इस बंदर के बच्चे नहीं तुमारी कोक से जनम लिया है क्या? क्या ऐसा भी हो सकता है? हत बरब सी कल्यानी फूट फूट कर रो पड़ी रो मत कल्यानी तिरे भाग़ में ऐसा ही लिखा था अब रोने से क्या पायदा? किसना दाई यह मेरे कौन से जनमों के पापों का फल है जो मेरी कोक से बंदर के बच्चे ने जनम लिया खूदर राजा कपील वर्मन महरानी वे पुत्तर के साथ रत्थ में बैठ कर कपील नगर लोटाए महल में आकर उन्होंने महमत्री को बलाया और उन्हें आदेश दिया महमत्री जी पूरे राजे को दुलन की तरह सजाया जाए और खूब कुशिया मनाई जाए नन्य युराज के जनम की कुशी में गरीबों को बोजन में वस्तर इत्यादी बाटे जाए यह अमारा आदेश है जो आग्या महराज तुरंती आदेश का पालन हुआ बगवान करे युराज की लंबी उमर हो नामकर्ण संसकार के दिन राज महल में एक बवय एक कायजन किया गया और राजकिय पंडित ने नन्य युराज का नाम रखा महराज युराज का नाम कोसल वर्मन रखा जाए तो उत्तम रहेगा ठीक है हम युराज का नाम कोसल वर्मन ही रखेंगे विवराज का नाम किनो दाने के बाद शैसा कपील वर्मन को राज जोच्छी बहरवानन्द का ध्यान आया बहरवानन्द ने बहुष्यवानी की थी कि हमारे यहां संतान नहीं हो सकती विवराज ने जनम लेकर उनकी बहुष्यवानी को जोटा साबित कर दिया है इसका मतलब है उनकी जोशी विदा जूटी है हमें तुरुंती बहरवानन को बुला कर इस बारे में फूस्ताच करनी चाहिए राजा कपील वर्वन ने तुरुंत एक सेवक को बुला कर आग्या दि राज जोशी बहरवानन के गर अभी जाओ और उनसे कहो कि माराज ने उनने इसी समय बुलाया है जो आग्या माराज इधर कई दिन तक कपील नगर राजों से बाहर रहने के पसाथ राज जोशी बहरवानन अपने गर वापस लोटा है क्या बात है गर में इस समय सनाटा सा क्यों चाया हुआ है कल्यानी कहां गई जैसे ही बहरवानन ने कल्यानी के कमरे में प्रवेश किया अरे कल्यानी इस तरह बाल बिखेर कर सुनने में क्या देख रही हो क्या देख रही है इसने यह अपनी कैसी दसा कर रखे है और यह बंदर का बच्चा इसके पास क्यों पड़ा है बहरवानन्द ने कल्यानी से पूछा कल्यानी क्या बात है तुम ऐसे क्यों बैठी हुई हो स्वामी देखो मारे साथ क्या अनोनी हुई है एक बंदर के बच्चे ने मेरी कोक से जनम लिया है यह सुनकर बहरवानन्द अक्का बक्का रह गया क्या ऐसा भी हो सकता है मानो की कोक से बंदर का बच्छा जनम ले ऐसा तो ने कभी देखा और ने सुना यही वह समय था जब कपील वर्मन के सिर्क ने वहां परवेश किया बहरवानन जी आपको माराज ने इसी समय राज महल में बुलवाया है तुम चलो हम अभी राज महल पूचते हैं कुछ समय बाद बहरवानन कपील वर्मन के समक्ष था बहरवानन याद है तुमने हमसे काखा कि हम कभी भी पिता नहीं बन सकते हाँ माराज मुझे अच्छी तरह याद है तब ध्यान से हमारी बात सुनो मारानी रतनावली को पुत्तर उठपन हुआ है और तुमारी बश्यवानी जूटी साबित हो चुकी है क्या यह संभवे माराज मेरी जोची विदा कदापी जूट नहीं हो सकती यह सच है बहरवानन और अब यह भी साबित हो चुका है कि हमने जो राज जोशी का पत तुमें सोबा था तुम उसके लिए सरुथा अयोगव हो हतार हम आज से तुमें उस पत से अटाते हैं और तुमें आग्या देते हैं कि 24 गंटे के अंदर अंदर हमारा राजय छोड़ दो और कभी इदर लोट करने आना लेकिन महराज हम कुछ सुना नहीं चाते हैं अब तुम जा सकते हो अतर बहरवानन मुझ लटका कर कक्ष से बाहर निकल गया और फिर कल्यानी को साथ लेकर राजय छोड़ कर चल पड़ा मुझे लगता है यह बंदर का बच्चा अमारे लिए सूब है इसके पैदा होते ही हम पर यह विक्ति तूट पड़ी है ऐसा ने को कल्यानी अब यह अमारा बच्चा है अच्छा या बुरा जैसा भी है अब यह अमारा है फिर जैसे ही उनका रत उस पेड के पास पूचा जिस पेड के नीचे से सुरंगमा ने बंदर का बच्चा उठाया था औरे यह बंदरिया कां से आ गई और देखते देखते बंदरिया कल्यानी की गोद से अपना बच्चा छिनकर पून पेड पर चट गई और फिर पेडों पर छलांग लगाती हुई उनकी नजरों से ओजल हो गई हाई मेरा बच्चा कल्यानी चुप हो जाओ साद निती को यहीं मंजूर था कल्यानी को चुप कराकर बैवानन ने रत आगे बढ़ाया अभी वे कुछ ही दूर चले थे कि जंगली डाकों ने उनके रत को चारों और से गेर लिया तेरे पास जो भी माल है निकाल दे वरना हम तुम दोनों को मोट के गाट उतार देंगे बाई मैं विक्ति का मारा हूँ मुझे छोड़ दो डाकों ने उनकी एकने सुनी और बहरवानन और कल्यानी को रत से उतार दिया फिर उनके रत को आँक कर वहां से चल दिये ये बगवान ये क्या हुआ अब मैं क्या करू कहां जाऊं जब रत उनकी आँकों से ओजल वा तो उसने कल्यानी का हाथ पकड़ा और वहाँ से चल दिया चलते चलते बैरवनन्द जीत नगर जा पूँचा रात हो गई है इस समय रुकने के लिए काँ सथान डूनू लगता है आज की रात हमें सडक पर ही बितानी पड़ेगी बैरवनन्द के पास जो धन माल था उसे डाकू लूट चुके थे अतवे किसी सराय में नहीं रुक सकता था किस्मत मैं ऐसा दिन भी देखना लिखा होगा यह तो मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कैसी विडमना है कि दूसरों को भी से बताने वाला खुद अपना भी से नहीं जान पाया तबी दो चोर भागते हुए वहाँ से गुजरे पहरेदार उनका पिछा कर रहे थे रामू पहरेदार उमारा पिछा कर रहे हैं अब हम उनसे भचनी पाएंगे क्यों ने अपनी पोटलिया हम इस आदमी के पास फैक कर यहां से भाग जाए तुम ठीक कर रहे श्यामू पोटली उठा कर भागा नहीं जा रहा है अगर हम पकड़े गए तो राजा हमें जीज नहीं छोड़ेगा मत्या माल को यहीं पर छोर दो यह सोचकर उन्हें पोटलिया बैरोनन्द के पास पठकी और वहां से भाग निकले अरे भाईयो अपनी पोटलिया तो लेते जाओ जिन्हें यहां छोड़ कर क्यों भाग रहे हो बैरोनन्द अभी पोटलियों को देख ही रहा था कि वहां दो पैरेदारा पूँचे एक क्या तुने यहां से दो चोरों को भागते देखा है हाँ अभी अभी दो आदमी भागते हुए उदर गए है तभी एक पैरेदार की नजर उन दोनों पोटलियों पर पड़ी जिने चोर वहां छोड़ गए थे अरे चोरी के माल की गठ्रिया तो यहां पड़ी हुई है इसका मतलब है यह दोनों भी चोरों के साथ ही है नहीं हम चोरों के साथ ही नहीं है हम चोर नहीं है बैरवानन्द पैरवदारों के आगे रोया गिड़ी गिड़ाया पर उन्होंने बैरवानन्द और कल्यानी को जबरदस्ती वहां से उठाया वो पोटलिया उठाकर वहां से चल दिये कारागार में रहकर जब चक्की पीशोगे तो चोरी करनी भूल जाओगे प्यारे वारी कुदरत आज तुने हमें चोर भी बना दिया अगले दिन राजा जीत सिंग के दरबार में बैरवानन्द वैक कल्यानी को पेश किया गया तुम दोनों के पास से जो चोरी का माल बरामद हुआ है तुम दोनों के पास से चोरी का माल बरामद हुआ है इसलिए तुम दोनों परादी हो अधा हम तुम दोनों को आज इवन कारावास का दंड देते हैं हाँ हाँ लगता दुखों के कारन कल्यानी पागल हो गई है राजा की आज्यानुसार बहरवानन्द और कल्यानी को तुरूट कारागार में डाल दिया गया कल्यानी तुम ठीक है आहा दिरे दिरे इस गटना को पूरे बीस वर्ष बीट गए बहरवानन्द और कल्यानी बूड़े हो गए थे एक दिन अरे बहरवानन्द तो मर्थ पड़ा है हाँ हमें माराद जीद सिंग को इसके मरने की सुसना देनी चाहिए पहरेदारों ने राजा को बहरवानन्द के मरने की सुसना दे राजा की आग्या से बहरवानन्द का अंतिम संसकार कर दिया गया अब पागल कल्यानी अकेली रह गई थी उदर कपील नगर के राजा कपील वर्मन भी बूड़े हो चुके थे महारानी रतनावली अब हम बूड़े हो गए हैं राज कारिय का बाहर के राज कार संबालना ही है महारानी रतनावली ने राजा कपील वर्मन से युराज कोसल वर्मन को राज कार विमर्श करना चाहिये यह सोचकर महारानी तुरूट उठी और दर्म गुरू गपाला जब वे दर्मगुरु गोपलाचारिये के कक्स के बाहर पहुचे अरे यहां तो मारानी रत्नावली पहले से उपस्तित है यह दर्मगुरु के पास क्यों आई है मुझे छिप कर दर्मगुरु और मारानी का वारतालाप सुनना चाहिए अतक कपील वर्मन दौार पर ही रुख गए और वहीं से अंदर का वारतालाप सुनने लगे दरम गुरू आज से 20 वर्ष पहले में आपसे एक सला लेने आई थी आज मैं फिर आपसे एक और सला लेने आई हूँ कहो मारानी तुमारी क्या समस्या है दरम गुरू मैं बड़े दरम संकट में पस गई हूँ माराज युराज कोशल वर्मन का राजय विशेक करना चाहते है अब आप ही बताएए मैं क्या करूँ क्या यह उचीत होगा माराज ऐसा सोच रहें तो इसमें अनोनी क्या है मारानी यह तो होना ही चाहिए लेकिन दरम गुरू मैं यह सोच कर गबरा उठती हूँ सोचना सरुथा गल्थ है बेशक कोशल वर्मन को कल्यानी ने जनम दिया है पर अब उस पर तुमारा और माराज का अधिकार है इसलिए कोशल वर्मन को राजय विशेक सोपने में तुमें वे माराज को कोई इचक नहा होनी चाहिए बाहर खड़े राजा कपील वर्मन अंदर के वारतालाप को सुनकर रखके बक्के रह गए इसका मतलब है कि बहरवानन की बुष्षवानी सच्ची थी ओ यह मैंने क्या सुन लिया कोशल वर्मन मेरा पुतर नहीं है ओ अग्यानता वस मैंने मैंने निर्दोस बहरवानन को कितना बड़ा दंड दिया उसे लज्जित करके अपने राजा से बाहर निकाल दिया यह सोचकर कपील वर्मन का सिर्थ चकराने लगा पिर किसी तरह उन्होंने अपने उपर काबू किया और वहां से चल पड़े लेकिन कुछ ही कदम चलने पर वो मुझे से चला चोनी जा रहा है ऐसा लगता है जैसे सारी पिर्थी गुम रही हो और वे संबलना सके और चकरा कर गिर पड़े तभी महां से दो दाशिया गुजरी अरे यह तो माराज हैं इन्हें यह क्या हो गया है दाशियों की आवाज सुनकर माराणी और दरमगुरु गोपाला चारी बहार आए माराज यहां और इस अवस्था में माराज दरमगुरु ने आगे बढ़कर कपील वर्मन की नबस देखी हाई यह क्या हुआ ओ यह तो अनर्थ हो गया माराज सोरक्षी दार गए माराणी विलाप करती हुई राजा के सव पर गिर पड़ी राजा कपील वर्मन की अकस्मात मिर्तु का समाचार सुनकर सारा नगर सदब दुरा गया इसी के तो हनोनी कहते है मेरे भाई माराज तो बिलकुल ठीक ठाकते फिर अचानक ही यह क्या हुआ मा यह क्या हो गया कि ताजी माराज हमे छोड़ कर क्यों चले गए बेटा इम्मत से काम लो पूर्ण राज के समान के साथ राजा कांतिम संसकार किया गया युराज कोसल वर्मन ने कपील वर्मन की चिता को अगनी दी राजा कपील वर्मन नमर रहे जब राजा कपील वर्मन की चिता को गये बेटा कोसल जल्दी तुमारा राजा भिशेक समारो होने वाला है उससे पहले तुमें वैश्न नदी में अपने सौरगी पिता के नाम से पिंटदान करने जाना है जो आ गया मा एक बात ध्यान रखना बेटा, जब तुम वैशनों नदी में पिंड़ दान करोगे तो नदी में से दो हाथ पिंड़ दान गंड करने के लिए पानी में से उपर निकलेंगे तुम उन हाथों को परणाम करना नहीं भूलना, वे आथ तुमारे पिता के होंगे ये बात मैं ध्यान में रखूंगा मा, दूसरे दिन कोसल वर्वन पिंड़ दान करने के लिए वैशनों नदी की और चल पड़ा चलते चलते वैए एक नगर में पहुचा, रात हो गये, मुझे आज रात यहीं किसी के गर में ठैर जाना चाहिए और सुबह उने पर ही यातरा पर आगे बढ़ना चाहिए यह सोच कर उसने एक दर्वाजे पर दस्तक दी, एक गरेश स्वामी दर्वाजे पर परकट हुआ क्या बात है बेटा, मैं परदेशी हूँ, क्या आज की रात आप के यहां मुझे आशरे मिल सकेगा गरेश स्वामी ने कोसल वर्मन की बात का जवाब ने दिया और उसे अंदर आने का इसारा किया, मुझे यह आदमी कुछ दुखी सा परतित होता है गरेश स्वामी उसे गर के अंदर ले गया और बोजन कराया और सोने के लिए चार पाई बिचा दी चार पाई पर लेट कर कोसल वर्मन गरेश स्वामी से बोला क्या बात है, आप कुछ उदास से हैं जब से मैं इस गर में आया हूँ, मैंने गर के हर सदस्य को कुछ बैबित सा देखा है इसका कारण क्या है बेटा तीन दिन से लगातार हमारे घर पर मिर्तु की चाया मन रहा रही है मेरे पांस पुत्र हैं पिछले तीन दिनों में एक एक करके मेरे तीन पुत्रों की मिर्तु आ चुकी है पतानी क्यों आदी रात बीटते ही घर के सब लोग किसी सक्ति के वसी भूत होकर गहरी नीच सो जाते हैं तब ने जाने कौन आकर मेरे पुत्रों को मार जाता है जिसका मतलब है जो भी तुमारे पुत्रों का हत्कारा है वे आज भी यहां आएगा इसी वज़े से तो हम सब बैवित हैं ने जाने आज किसके मरने की बारी है कोसल वर्मन गरत स्वामी को डाड़स बंदाता हुआ बोला आप चिंताने कीजिए मैंने इस गर का नमक खाया है इसलिए आज रात बर जाकर मैं पैरा दूँगा और कोई भी अन होनी नहीं होने दूँगा बेटा हम पर तो काल की छाया मनरा रही है तुम क्यों वर्थी मोच से मुकाबला करना चाहते हो गरत स्वामी ने कोसल वर्मन को बहुत समझा है पर वो अपनी जिद पर अड़ा रहा बेटा तुम जिद कर रहे हो या ठीक नहीं है आप मेरी चिंता नहीं करे मुझे कुछ नहीं होगा कहकर कोसल वर्मन ने तलवार से अपनी कनिष्ट उंगली में गाव कर लिया इस गाव की पीड़ा अब मुझे सारी रात निंद नहीं आने देगी इस परकार में पूरी रात जात कर इस गर के सदस्यों की देख बली परकार कर सकूंगा फिर कोसल वर्मन तलवार हाथ में लेकर घर के मुझे दवार के पास आकर बैठ गया आदी रात बीच जाने पर और ये मुझे दवार अपने आप ही खुल गया अगले पल एक पूरुस और इस्त्री ने गर में परवेश किया कोन हो तुम कोसल वर्मन की बात सुनकर पूरुस बोला तुमने जाग कर हम दोनों को जीवित देख लिया है ये ठीक नहीं हुआ हम तुमें अकारण ही नहीं मारना चाते हैं यदि अपना जीवन चाते हो तो हमारे तीन परसनों का उत्तर दो उत्तर नहीं बताने की सुरत में हम तुमें मार देंगे आपको मुझसे जो भी परसन पूछने है पूछिए मैं यथा संबव उनका सही सही उत्तर देने की कोशिस करूँगा मैं तुमसे तीन परसनों के उत्तर पूछूँगा तीनों परसनों का उत्तर एक ही है पूछो पहला परसन है जिन्दा आदमी क्या खाएगा तो मर जाएगा दूसरा परसन है मुर्दा आदमी क्या खा सकता है तीसरा परसन है भगवान से बड़ा क्या है तीनो परसन सुनकर कोशल वर्वन सोच में पड़ गया कुछ देर बाद तीनो परसनों के उत्तर हैं कुछ नहीं यानि जो कुछ नहीं खाएगा वह मर जाएगा वह पहले परसन का उत्तर है मुर्दा कुछ नहीं खा सकता है यह दूसरे परसन का उत्तर है तीसरे परसंद का उत्तर है बगवान से बड़ा कुछ नहीं है हम मान गए कि तुम एक बुद्धिमान युवक हो हमारे परसंदों के उत्तर देकर तुमने अपनी जान बचा ली है अब आप यह बताएए कि आप दोनों कौन है और रातरी के इस पैर इस गर में क्यों गुशे है सुनो पिछले जनम में इस गर के गरे स्वामी ने हमारे पांस बच्चों को अकारण ही मोत के गाट उता रहा था हम अगले जनम में उससे बदला अवस्य लेंगे हमने इस गर के गरे स्वामी के तीन पुत्र मार कर अपने तीन बच्चों का बदला ले लिया आज हम इसका चोथा पुत्र मारने आये हैं ओ तो यह बात है यह दोनों परेत आत्मा हैं कोसल वर्वन तुरंट उन दोनों से बोला आप दोनों ने इस गरह के गरह स्वामी के तीन पुत्रों को मार कर उसे काफी यातना दे डालिये अब उस पर करपा करो और उसके अन्य पुत्रों की जान ने लो जिसका एक ही उपाय है जल्दी बताईए वे उपाय क्या है हम जानते हैं कि तुम अपने सोरगे पिता का पिंड़ दान करने के लिए वैसनम नदी की और जाने के लिए अपने राज़े से चले हो अपने पिता का पिंड़ दान करने के पसाथ यदि तुम हम पती पतनी वे हमारे पांचो बच्चों के नाम से पिंड़ान कर दो तो हमारी बटकती हुई आत्मा को सांती मिल जाएगी तब हम इस गर का पिछा छोड़ देंगे मैं आप दोनों से वादा करता हूँ कि मैं आप लोगों की इच्छा उसे पूरी करूँगा ठीक है तुमारे वादे पर विश्वास करके हम दोनों वापस जा रहे हैं अब हम लोग तुमें वैसनों नदी के तठपर ही मिलेंगे मैं आपका आभारी हूँ आपने मेरी बात मान ली जब यह दोनों वाँ से दर्शे हो गए तो वैजा कर अपनी चारपाई पर निश्चिंचा लेट गया सुबह उने पर जब उसने ग्रेश स्वामी को रात की गटना सुनाई बेटा हम सब तुमारे आभारी हैं तुमारे कहाण ही मेरे बाकी दोनों बेटों की और हमारी जान बच सकी है मुझे खुसी है कि मैं आप लोगों के काम आ सका अब मुझे आग्या दीजिये मैं अपनी आगे की यातरा पर जाना चाहता हूँ उन लोगों से विदाले वेट अपने सफर पर चल पड़ा कई दिन का सफर तैकर के वेवैसनों नदी के तट पर जाप उचा उसने मन इमन सवरगिया कपिल वर्मन का समर्ण किया वो पिंड़दान नदी में अरपन करने के लिए हाथ आगे बढ़ाया तबी अरे यह क्या नदी में इसे पिंड़ गरन करने के लिए दो की बजाए चार आथ पानी में से निकले हैं यह क्या चक्कर है आस्चरे में डूबे वे कोसल वर्मन ने जैसे ही पिंड़ पानी में छोड़े तो चारो आथों ने उन्हें अपने आथों में ले लिया और नदी के पानी में दर्से हो गए कोसल वर्मन एरत में डूबा हुआ जड़ सा उसी जगह पर खड़ा रहे गया दो आथ तो पिताजी महाराज कपील वर्मन के थे लेकिन अन्ने दो आथ किसके थे जिनोंने मेरे दोरा अरपन किये गए पिंडो को महाराज के साथ गरिन किया है तभी वहाँ वही दोनों इस्तरी पुरुष परकट हुए जो कोसल वर्मन को पहले भी मिले थे पुरुष ने सोच में डूबे हुए कोसल वर्मन के कंदे पर आत रख कर का किस सोच में डूबे हुए हो ओ तुम कोसल वर्मन ने पुरुष को अपने आश्चरे का कान बताया तो वह बोला कोसल वर्मन राजा कपील वर्मन के हाथों के अलावा जो अन्य आथ पिंड गरंड करने के लिए नदी के जलमे से निकले थे वे आथ तुमारे असली पिता बहरवानन के थे यह क्या कह रहे हैं आप मेरे पिता तो राजा कपील वर्मन थे कपील वर्मन तुमारे धर्म पिता थे और बहरवानन तुमारे असली पिता थे तब उस पुरुष ने सुरू से अन तक सारी कथा कोसल वर्मन को कैस सुनाई सारी कथा सुनने के बाद कोसल वर्मन हका बक्का रह गया ओ तो मैं राजा कपील वर्मन का असली पुत्तर नहीं हूँ हाँ कोसल वर्मन तुमारी असली मा कल्यानी इस समझ जीद नगर के राजा की कारागार में कहदी का जीवन बिता रही है तुम पैदा होते ही अपनी माँ से अलग हो गए थे तब ही से तुमारी माँ पागल हो गई थे ओ, मेरी माँ ने बहुत दुख उठाये है कोसल उर्मन, यदि तुम वैसनों नदी का जल ले जाकर अपनी माँ को पिला दो, तो उसका पागलपन समाप तो जाएगा ओ, यह तो तुमने बड़ी अच्छी बात बताई मैं यह कारिया वस्थे करूंगा कोसल उर्मन, अब हम दोनों अदर्से हो रहे हैं हमारे अदर्से होने के पस्था, तुम मारे वैं हमारे बच्चों के नाम, पिंड़ दान करना ने बूलना ताकि हमारे परिवार के बटक्ते सदस्थों की आत्मा को सांती मिल सके मुझे अपना वादा याद है, फिर उसने एक छोटे से पात्र में वैसनों नदी का जल भरा और जीत नगर की और चल पड़ा जीत नगर पूँचकर वैराजा जीत सिंग से मिला और उसे अपनी मा कल्यानी की सारी कथा कैस सुनाई यह राज कोसल वर्मन हमें खेय देखी संदेवस हमने तुमारी मा को इतने लंबे समय तक अपनी कारागार में बंद रखा हम अभी तुम्हें तुम्हारी मा के पास लेकर चलते हैं महराजाप ने मेरी बात सुनकर जो निर्न लिया है उसके लिए मैं आपका अभारी हूँ जैसे ही राजा जीत सिंग कोसल वर्मन को साथ लेकर कारागार में पहुँचे हाँ हाँ वो मेरी मा की ऐसी दसा कोसल वर्मन ने आगे बढ़कर जैसे ही कल्याणी को वैस्टन नदी का जल पिलाया अरे मैं यहाँ कैसे आ गई वो लगता है मा ठीक हो गई है तुम कोन हो बेटा मा मैं तुमारा बिच्ड़ा हुआ बेटा कोसल वर्मन हूँ मेरा बेटा मेरा तो कोई बेटा नहीं है मैंने तो बंदर के बच्चे को जनम दिया था नई मा यह जूट है तब कोसल वर्मन ने कल्याणी को बहरवानंद के निदन की गटना वै अनने सारी गटना कैस सुनाई वो तो यह सब मारानी रतनावली का सड्य अंतर था मा उन्हें दोस ने दो यह सब तकदीर का खेल था साथ हमारी तकदीर में ऐसा होना ही लिखा था फिर कोसल वर्मन राजा जीद सिंग से आगया ले अपनी मा कल्याणी के साथ कपील नगर आया कपील नगर आते ही बेटा तू आगया तेरे साथ यह बूड़ी इस्तरी कौन है मा आपके सवाल का जवाब मैं बाद में दूँगा पहले आप मेरे एक सवाल का जवाब दो बोल बेटा क्या पुछना चाहता है तू मा क्या कभी काट का गोड़ा पानी पी सकता है या क्या कह रहा है तू बला काट का गोड़ा पानी कैसे पी सकता है मा जब काट का गोड़ा पानी नहीं पी सकता तो एक स्तरी अपनी कोक से बंदर के बच्चे को कैसे जनम दे सकती है तुम्हारे कहने कास से क्या है कोसल वर्मन मैं समझी नहीं मा याद कीजिए आज से 20 वर्ष पहले आपके राज जोची की पत्नी ने भी एक बंदर के बचे को जनम दिया था वो तु कल्यानी की बात कह रहा है लेकिन तु यह सब कैसे जानता है बेटा मैं यह सब इसलिए जानता हूँ मा कि मैं उसी कल्यानी का बेटा हूँ और मेरी मा कल्यानी इस समय मेरी बगल में खड़ी हुई है कल्यानी यह कल्यानी है हाँ मा फिर कोसल वर्मन रतनावली को एक एक बात बताता चला गया सब कुछ जानते ही रतनावली की आखों से आसू बैनित चले कल्याणी मुझे मापकर दो मैंने तुम्हारे साथ भूत अन्याय किया है महरानी जी मुझे समा मांग कर आप मुझे सर्मिन्दा ने कीजिए कुछ भी हो आपने यसोदा बनकर मेरे बेटे को कृसन की तरह पाला है इसके लिए मैं आपकी आभारी हूँ महरानी जीतनावली ने आगे बढ़कर कल्यानी को गले से लगा लिया उचित समद पर कोसल वर्मन का राज़ भिशेक समारा हुआ और वे अपनी दोनों माताव की छतर चाय में निपूर्णता से राज़ काच संबालने लगा समार दोस्तों अच्छी कानी थी जरूर लाइक सब्सक्राइब करना कमेंट में बताना कैसी लगी दन्यवाद दोस्तों